कि नवस्कार दोस्तों मैं M14C आपके लिए लेकर आया हूं MS Excel की 3rd class आज अपने MS Excel में देखेंगे function ठीक है function मैं आपको बता देता हूं क्या होते हैं function built-in होते हैं और function को built-in क्यों बोलते हैं क्योंकि जब आपन system में MS Excel को install करते हैं तो by default उसी के साथ कुछ function भी install होते हैं क्या होते हैं दोस्तों कुछ function भी install होते हैं ठीक है दोस्तों तो सबसे पहला function आता है अपना mathematical function को सा आता है mathematical function निम्न प्रकार के होते हैं जी भी कई प्रकार के होते हैं वह आपने एक एक से देखेंगे mathematical function कितने प्रकार क्यों ठीक है दोस्तों मैं आपर कुछ value input करता है कर रहा है दोस्तों अपन कि अब इनका अपने क्या करना है एडिशन करना है दोस्तों MS Excel में किसी भी निम्रिक नंबर का एडिशन करने के लिए अपने एडिशन तीन प्रकार से कर सकते हैं त्री टैप्स होते हैं दोस्तों मैं आपको तीन और प्रकार बता है ठीक है दोस्तों सबसे पहले आपन क्या करेंगे इनको स्वाइब करें जिसे मैंने स्वाइब करें और एक ब्लेंग्स अपने कहां पर चाहिए इस ब्लेंग्स पर चाहिए फिर आपन कहां पर जाएंगे प्रकार तो यह हो गया दोस्तों दूसरा टाइप होता है फंक्शन के दौरा इसके दौरा फंक्शन के दौरा में कोई भी फंक्शन या फॉर्मूला अपन लगाती है दोस्तों क्या करते हैं क्या करते हैं पर फंक्शन या फॉर्मूला आपन लगाते हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना होता है इक्वल टू ऐपरेटर लगाना होता है क्कुंस ऑपरेटर इ क्या करेंगे क्या करेंगे आपन यहां पर सम्प्रिज करेंगे लिए लिए अपने क्या गए जाएगी ए बंद करेंगे और इंटर कि प्रिज करेंगे जिससे क्या जाएगा. अब फिंसरी देखेStory üst nine न वह अपने इनमेंसे सबीका addition नहीं करना ही दोस्तों करना हना है for you अब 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 पर्टिकुलर बेल्यू का addition लगाएंगेlast लगाने के बाद क्या लेांगेる सम कोश्टक स्टार्ट करेंगे अब जिस का अबomos. करना होता तो पर अपन किलिक कर यह किया लगाए यह किलिक किया फिर कामा लगाया और्पिर किया यह तीनset क्या लेली दोस्तों इन्हें टाइप नहीं तो आप की वोड से टाइप करो यह समझ लेना दोस्तों एक पुष्टक बंद करेंगे इंटर की प्रेस करेंगे तो जितीन वैल्यू का अब देखने के लिए जैसे फंक्शन देखना तो यहां पर देख रहा है आप पर फम्इला वार पर बता रहा है इससका क्व सन देखना इसमें क्या लगा आपने तक भी बता रहा है इसका देखना इसका भी बता थीक है दोस्तों तो आपना कौन सा फंक्ष्चनкий के बाद वाकनने cent के बढूल आसा दोस्तों अधर संक्संट कीना की तो तक एअबरिए आपन एक्वल्टू लगाएंगे एब्रेज लिखेंगे पुछ तक स्टार्ट करेंगे और यह नंबर की अपन सेल रेंज ले लेंगे अगर सेल रेंज नहीं लेना है दोस्तों तो कॉमा लागा कर टाइप भी कर सकते हैं जैसे मैं अभी नेस्ट एक जंपल में आपको बताऊ है ठीक है तो अपन एक्वल्टू एब्रेज ती त देखने के बाद और यहां पर पर टिख लट बेल्यू जिनका आपको एब्रेज निकालना है उससे क्या करेंगे टाइप करेंगे फिर अपन कुछिटक को क्या करेंगे दोस्तों बंद करेंगे इंटर की प्रेस करेंगे तो इसका आगया average ठीक है दोस्तों अब next function की और वड़ते हैं average function के बाद आपन देखेंगे कौन सा function कौन सा function देखेंगे दोस्तों और even function ठीक है तो सबसे पहले आपन देखेंगे even function कि इबन function का use किसलिए करते हैं दोस्तों किसी भी numeric value को किसको numeric value को किसमें convert करना है even number या किसी भी number को even number में convert करने के लिए कौन से function का use करते हैं even function का use करते हैं तो equal to लगाएंगे या आपा लेकेंगे even कोश्टक स्टार्ट करेंगे यहापको कोई odd function क्या देंगे जैसे अपन ने 15 दी तो 15 क्या है एक और संख्या है, क्यों है और even value कौन सी होती है जो 2 से divide हो जाती है, लेकिन 15 क्या नहीं होती है, 2 से divide नहीं होती है दोस्तों, कोश्टक बंद करेंगे अपन, कोश्टक बंद करने के बाद inter-supposit, क्या होता है? एबन का जश्ट अपोजिट कौन सा होता है, odd function होता है, कौन सा होता है, odd function, इसमें आपन क्या करेंगे, equal to लगाएंगे, यहाँ पर क्या लगेंगे, odd, कोश्टक बंद करेंगे, यहाँ पर कोई भी even value देंगे, even value मैंने कोश्टी दे दी, 16 दे दी, एक है, कोश्टक बंद करेंगे, और यह odd value मैं क्या करेंगे, इसमें, convert कर दिया दोस्तों, ठीक है, आप इसकी cell range लेकर देख लेती है, equal to odd, कोश्टक श्टार्ट करेंगे, और इसकी cell range ले दी, इसकी 16 की, ठीक है, और कोश्टक बंद करेंगे, तो फिर भी क्या रहा है, odd number में convert कर दिया, आप अपन कोई odd value डालेंगे, इसमें, ठीक है, तो जिर 3 क्या है, कोई odd value है, तो उसे divide नहीं होती है, ठीक है, इंटर की press करेंगे, तो 3 ही रहेगा, दोस्तों, ठीक है, दोस्तों, आपन next function की और बढ़ती है, next आता है, fact function, कौन सा आता है, fact function, का use किस लिए करते हैं, किसी भी numeric value का, यार किसी भी number का, factorial मान, याद करने के लिए, किसका use करते हैं, fact function का use करते हैं, जैसे, आपन क्या लेगेंगे, equal to fact, ठीक है, अब अपने किसका fact ने कालना है, 5 का, ठीक है, कोश्टक बंद करेंगे, इंटर की press करेंगे, तो कितना आग कैसे, निकालते कैसे है, तो निकालते कैसे हैं, इस तरह से, देखो, equal to लगाया अपन, ठीक है, 5, into, 4, into, 3, into, 2, into, 1, ठीक है, अपन यसे into करेंगे, तब भी क्या आएगा, 120 आएगा, दोस्ते, देखो, आ गया, ठीक है, तो इस तरह से अपन, factorial, निकालते हैं, दोस्तों, कि है next function की और बढ़ते हैं आपन अब आपन देखेंगे mode function mode function का यूज किसली करते हैं किसी भी number को इसको दोस्तों किसी भी number को डिवीजर से divide करके जो रिमेंडर यानि जो रिमेंडर बसता है उसे रिटन करने के लिए रिमेंडर को रिटन करने के लिए mode function का यूज करते हैं ठीक है और इसका डिटना जायगा भाण कितना जायगा भाण ठीक है दोस्तों नैस्ट function क्यों वड़ती है पंक्षन आता है आपना इंट पनक्षन है क्याइव कि की प्र मोदी इंटीजर क्यों होती है रिफाम नम्मर को या किसी भी number को ठीक है number को अपने क्या करना है किस तरह से divide करना है कि जो उसके सबसे चोटी value है उसे return करता है क्या करता है छोटी value कहने का मतलब जी है inter function का use किसे लिए करते हैं आपने से जोटी डेफिनेशन सुनना दोस्तों अच्छे से आपने से छोटी निकटतम पूरांक संक्या में convert करने के लिए int function का use करते हैं ठीक है दोस्तों आप देखें है अपन यहाप लगाए equal to बिना equal to के कुछ नहीं होगा ठीक है int ठीक है कोश्टा की इसकी definition मैंने क्या बताई आपने से छोटी निकटतम पूरांक संक्या में convert करने यानि दसमलब में नहीं होना चाहिए दोस्तों मैंने क्या दिया 4.5 4.5 से छोटी होनी चाहिए और निकटतम होनी चाहिए दूर की नहीं होनी चाहिए और संक्या मतलब होता है int i n nはい होनी चाहिए यानि decimal नम्मर में होनी चाहिए जीए और इंट पंक्षन आप क्या आ गया अपना छोट ट्यक है दोस्तो मेस्त आता है अपना पावर फंक्षन कौन सा आता है पावर अबबी निकाल सकते है झाल झाल ठीक है दोस्तों तो जी अपने क्या हो गए अपने सम हो गया एबरेज हो गया इवन हो गया ओड हो गया फैक्ट हो गया मोड हो गया इंट हो गया पावर हो गया तो जी अपने कुछ फंक्शन कम्प्लीट हो गए किसके मैथमेटिकल ठीक है इसके हो गए दोस्तों मैथमेटिक अब नेस्टा पन बढ़ते हैं ठीक है कौनसे फंक्षन की और इस्ट्रेटिकल और सबसे पहला फंक्षन आता मिन मिन फंक्षन सब्सक्षा आता है मिन के दी गई का लेंच या नमबर में से सबसे चोटे नम्मर को find करके return करने के लिए इस function का use करती है min function का इसका use करती है min function का ठीक है तो इसमें मैं पहले number लिखे लेता हुँ दोसको number type करने है अपन तो यहाँ पर मैंने क्या कोई भी value टाइप चाहिए ठीक है अब अपन यहाँ पर क्या लगाएंगे min function का use करें इसका करेंगे min function का इसके लिए अपन एक्वल टू मिन पुष्टग में अब इसकी cell range लेने के दोस्तों यह टाइप कर देंगे कोम लगा कर ठीक है तो मैंने इसकी cell range लेने के बाद पुष्टक बंद किया और इंटर किया तो सेजन में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है 12 को क्या करती है दोस्तों रिटन करती है इसके बाद करेंगे सबसे बड़े नंबर को फाइंड करके रिटन करेंगे तो इसके लिए आपन इक्वल टू एम एक्स और कोश्टक करेंगे और इसी की cell range लेंगे दोस्तों यह नमबर टैक करतेंगे कोम लगा कर ठीक है और इसके आपन कोश्टक को बंद करेंगे और इंटर की प्रे function ठीक है इसका यूज करती है किसी भी नमर का इसकी फुल परम होती है square root क्या होती है दोस्तों square root किसी भी नमर का किसी भी नमर का square root निकालने के लिए किस function का use करते है कोच्टक करेंगे इंटर की प्रेज करेंगे अब कोच्टक प्रेस करेंगे चाहिए अब नेट्ट फंक्सन का शिम्भॉल होता है जो मैं लगा रहा हूं चिम मालगा अब यहााँ पर q घृण होता है चेल रही तो इननमर को क्या करेंगा रिटन करएगा तो चैन करेंगा नमबर को गिनगी करेंगा आपने numeric value दी हैं enter की press करेंगे तो कितनी दी है 5 तो आपने 5 को क्या करेगा return करेगा ठीक है दोश्तों तो जाब के कौन से function हो गाई statical function हो गाई statical function अब आपन देखेंगे test और string function देखेंगे कौन से देखेंगे test और string function इसमें सबसे पहला function आता है वो आता है कौन सा length function length की perform होती है length और length का मतलब होता है लंबा है क्या होता है दोस्तों लंबा है ठीक है किसी भी test या number की क्या निकालना है length निकालना है तो किसका यूज़ करेंगे length function ठीक है दोस्तों आपने length लिखा ठीक है equal to लगाया और double कोश्टक में मैंने लग दिया M से, M से मैं कितने character हैं, ठीक है, तो उसे क्या गरेगा, return कर देगा, ठीक है दोस्तो, अब इसमें अपन equal to लगाएंगे, एक और example देखें लेती है, len, और यहां पर मैंने कहलेगा, double कोश्टक में 1,2,3,4,5, ठीक है, double कोश्टक बंद किया, ठीक है, तो इसका कितना आएगा, दोस्तो, जी कॉमा को भी count करेगा, जी double inverted कॉमा के अंदर जो भी लिखा है, सब को count करेगा, इसमें आप देख रहे हैं, number कितने दी हैं, 5, और कॉमा कितने लगे हैं, 4, 5 पिलस 4 कितना होगा, 9, तो इसका answer आएगा, 9, ठीक है, ठीक है, दोस्तो, next function की और बढ़ती है, next function होता है left function, कुंसा होता है, left function, ठीक है, left function का use किस लिए करते हैं, किसी भी condition के आदार पर, किसी भी condition के आदार पर, left or से, किसी condition के आधार पा left order से character को return करने के लिए left function का use करते हैं दोस्तों ठीक है equal to लगाएंगे left ठीक है कोश्टा की start किया अभी हाँ पर क्या देंगे अपन condition देंगे condition मैं क्या लेका मैंने ams ठीक है comma अभी हाँ पर क्या देंगे to यानि left side से two character क्या कर देगा जे return कर देगा इंटर की press करेंगे AI को return कर दिया दोस्तों left side से two character को return कर दिया यहाँ पर आपन three लिखते तो three character return कर देता ठीक है दोस्तों अब इसी का just opposite एक और function होता है right function अब किसी condition के आदार पर किसी condition के आदार पर right order से character को return करने के लिए किस function के यूज करते है right function के यूज करते है तो राइट रोड से character को क्या करेगा return करेगा तो कर दिया दोस्तों ठीक है अब next आता है dollar function का मतलब यह नहीं है आप सोचो इंडियन करन्सी के साथ से dollar जितने का चला हो से इल्टू करके return करेगा ऐसा कहीं कुछ नहीं है तो अब इसमें क्या रहता है आपने जो नम्मट डाला है तो उसमें से क्या करेगा dollar का सिंबोल लगा देगा dollar का सिंबोल तो अपने dollar लेका dollar लेकर कोश्टक स्टार्ट किया तो यहां पर क्या डालेंगे नम्म डालेंगे यह डाला अपने पॉइंट फाइब सिक्सेवर टेक है पॉमा लगाया यहां पर क्या दे दिया दसमलब के बाद दो नम्मर रिटन हो यानि अपने दो वेल्यू रिटन हो ठीक है किसके बाद दसमलब के बाद तो यहां पर इंटल की प्रेस करेंगे तो आ गया दोस्तो पूंसा रहता है तो इसके लिए आपन क्या करेंगे हुआ है अगर पूंस अगर अब अब इसके लिए क्या करेंगे यह से लिखा अपने ट्रिम कि अब अब क्या करेंगे क Use oval करेंगे एसमें लेकी मैंने से अब यहांपर दीछना दोस्तों कि अब यहांपर मैंने काफी इसपिस छोड़ दिया तो अनावस्या की इसपिस बन गया घृँ के लिग एगा मैंने कमप्पूटर ले त्रीम मतलब जो आपके टेश्ट रेस्ट में जो अनावस्यक्व करता है उसे रिमूट करता है आता है और अधा है क्या करेेगा टेश्ट स्ट्रिंग को जूड़ने का कंपूटर संदें एंधे इनक यहां पर क्या लेंगे। उक्षाया और अपन क्या करेंगे दोस्तों बंद करेंगे और इंटर की प्रेस करेंगे तो एक मैं करती है इसको बोलते को ने इसको क्या करता है कई जोड़ने का काम करता है तो आपके कौन से फंक्शन हो गई दोस्तों आपने टैस्ट और इस्ट्रिंग फंक्शन अब अपन देखेंगे देट इं टैम फंक्शन है सबसे पहला जाता है को तक आता हैं इहां पर समझना दूस्तों अबने सिस्टम में इसमें अपने खो गठा宠ी का मतलब समस्थम्षण का मतलब करने के लिए उसे return करने के लिए किसका use करते है today function का तो equal to लगाएंगे today ठीक है और कोश्टक बंद करेंगे इंटर की प्रेस करेंगे तो current date को return कर दिया ठीक है दोस्तों अब next आता है अपना concern now function क्या करता है today function में क्या कर रहा था only date को return कर रहा था now function में date और time को return करेंगा वो भी current में जिस सिस्टम में चल रहा है ठीक है दोस्तों equal to लगाएंगे now और कोश्टक लगाएंगे यानि function की symbol होती है जे और इंटर की प्रेस करेंगे और date and time क्या कर दिया इसने रिटन कर दिया रिटन कर दिया ठीक है दोस्तों next function आता है अपना कौन सा डे function का यूज किसली करते हैं दी गई date मेंसे किसमें दी गई date मेंसे डे को return करने के लिए दे function का यूज किया जाता है ठीक है तो यहां पर अपन ने क्या लेका date कोश्टक करेंगे यहां पर क्या लगाएंगे अपन डेट देंगे ठीक है तो आज डेट क्या है अपन mm, dd, y, y में देंगे date यह भी याद रखना है दोस्तों क्योंगी computer में जो date का format चलता है वो किसमें चलता है mm, mm का मतलब month, dd का मतलब day और y, y का मतलब year होता है दोस्तों और यह कहां कहा है यह date का format है यह American format लेकिन अपना Indian format क्या होता है dd, mm, y, y होता है लेकिन computer में कौन सा format यूज होता है अमिरकन format और अमिरकन format कौन सा होता है mm, dd, y, y, y ठीक है तो यहाँ पर लेका है अपना कौन सा महीना चलता है